कोड को एग्जीक्यूट करने से पहले एक बार हम कन्फिग चेक कर लेते हैं। सो कन्फिग मैंने सेट कर रखा है strike offset three thousand, super ten की पैरामीटर है seven three and R S I ten, R S I की एंट्री होगी फिफ्टी फाइव के क्रॉस करने पे और एग्जिट होगा थर्टी फाइव के क्रॉस करने पे। ओके, और यहाँ पे आप देखिए एग्जिट टाइम है फिफ्टीन फिफ्टीन, बट हम टाइम फ्रेम रख रहे हैं वन मिनट का ताकि हम फटाफट टेस्टिंग कर पाएँ। तुरंत हम एंट्री करेंगे और फटाफट एग्जिट कर लेंगे। ओके, और यहाँ पे सिंबल क्या है, बैंक निफ्टी। और आते हैं मेन पे, अब इसे एग्जीक्यूट करेंगे और एग्जीक्यूट करने से पहले हम देखते हैं मार्केट में अभी क्या चल रहा है। So just for the idea, यहाँ मैंने ये ओपन कर रखा है फिनमेशिया का प्लेटफॉर्म। सो अभी देखिए कोई ऑर्डर नहीं है यहाँ पे, कोई पोजीशन नहीं है, कोई ऑर्डर नहीं है। This is bank Nifty chart और यहाँ पे सुपर टेन पॉजिटिव है for one minute. As of now super ten की वैल्यू है fifty two one double eight. That's mean अगर इसको हम राउंड अप करें तो फिफ्टी टू टू हंड्रेड हो गया। और मैंने यहाँ पे सेट कर रखा है ऑफसेट थ्री थाउजेंड, तो मतलब क्या हो गया कि अगर हम कॉल बाई कर रहे हैं तो यहाँ पे थ्री थाउजेंड और ऐड हो जाएगा। So fifty two two hundred plus three thousand fifty five अपना हो गया two hundred. Okay, fifty five two hundred की स्ट्राइक बाई होगी। और यहाँ मैंने ऑप्शन चेन ओपन कर रखा है, सो फिफ्टी फाइव टू हंड्रेड यहाँ पे देखते हैं। सो ये रहा fifty five two hundred. Okay, जिसकी प्राइस चल रही है लगभग twenty three point seven rupees something है। तो ये अपना बाई होना चाहिए एज पर our rule. अब हम कोड रन करते हैं और देखते हैं कि क्या होता है। मैं कोड को डीबग मोड में स्टार्ट करूँगा जिससे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को एक्सप्लेन कर पाऊँ। आप चाहो तो डायरेक्टली यहाँ से रन कर सकते हो, बट मैं डीबग में रन करूँगा। So run in debug and यहाँ पे Python debugger Python file. Okay, और मैंने यहाँ पे ऐड कर रखा है अपना पॉइंट। ओके, ब्रेक पॉइंट यहाँ पे रखेंगे, एक यहाँ पे। ओके, कोड स्टार्टेड एंड यहाँ पे लॉगिन हो चुका है, वेब सॉकेट कनेक्ट हो गई है। अब यहाँ पे देखिए 19 सेकंड का वेट कर रहा है कैंडल के फिनिश होने का। फाइन, तो हमने यहाँ पे लॉजिक ऐड कर रखा है कि जब तक कैंडल फिनिश नहीं होगी हम कोई कंडीशन चेक नहीं करेंगे। जैसे ही 19 सेकंड बीतेगा, सो यहाँ पे देखते हैं, देखिए 10 बजने वाले हैं। अब मैं लाइन बाय लाइन आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि यहाँ पे हर एक स्टेप पे क्या हो रहा है। So you can see here यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, फेच कर रहे हैं बैंक निफ्टी की spot data. Okay, so move to the next line और यहाँ पे डेटा आ चुका है। You can see spot candle data. Debug mode में आपको किसी वेरिएबल की वैल्यू चेक करनी है तो यहाँ पे लेफ्ट साइड में आप चेक कर सकते हो। ओके, यहाँ पे देखिए स्पॉट कैंडल डेटा की वैल्यू आ चुकी है, you can see here. अब आते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। अब मैं क्या करूँगा, सुपर टेन कैलकुलेट करूँगा on spot data. So move to the next line. यहाँ पे सुपर टेन कैलकुलेट हो चुका है और मैंने यहाँ पे वैल्यू प्रिंट कर रखी है। You can see direction of super trend is one means positive और यहाँ सुपर टेन की वैल्यू है। अब इसी वैल्यू के बेस पे, ओके, इस वैल्यू के बेस पे ही हम स्ट्राइक सेलेक्ट करते हैं fifty two two one zero. Fine, so now move to the next line. अब यहाँ पे देखिए, यहाँ मैंने चेक किया कि सुपर टेन वन है तो हम क्या करेंगे, सी बाई करेंगे। Fine, option type equal to C select हो गई है। अब हम क्या कर रहे हैं, सी के बेस पे यहाँ पे स्ट्राइक चूज करेंगे। तो मैंने ऑफसेट रखा है थ्री थाउजेंड का। सो यहाँ पे क्या होगा देखते हैं। आप देखिए स्ट्राइक प्राइस क्या हो चुकी है, you can see here fifty five two hundred, जैसा मैंने आपको बताया था कि फिफ्टी फाइव टू हंड्रेड आएगा। ओके, अब हम क्या करेंगे, fifty two five sorry fifty five two hundred की जो फिनमेशिया के सिम्बल्स है उसको लेके आएंगे।
You can see here Finvasia symbol for fifty five two hundred call fine अब यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं चेक करेंगे आर एस आई कंडीशन तो इसके लिए हम आर एस आई कैलकुलेट करेंगे। Okay so calculate R S I यहाँ पे आर एस आई की वैल्यू आ चुकी है और यहाँ पे चेक करेंगे हम कंडीशन अब देखते हैं कंडीशन ट्रू है कि फॉल्स है। कंडीशन फॉल्स थी, इसलिए कोई एंट्री नहीं हुई है। अगर मैं चार्ट पे आऊँ तो यहाँ पे मैं फिफ्टी फाइव टू हंड्रेड को ओपन कर लेता हूँ। You can see this chart और यहाँ पे condition most probably next candle में मीट हो जाएगी। तो मैं फटाफट इसको रन कर देता हूँ ताकि हम इसको ब्रेक नहीं करें और हमारी एंट्री हो जाए। तो यहाँ से मैं ब्रेक पॉइंट को रिमूव कर रहा हूँ। अब मैं रिमूव कर दूंगा। एज पर चार्ट मुझे ऐसा लग रहा है कि इस कैंडल की इंड होने पर एंट्री हो जाएगी। आप देखिए यहाँ पे आर एस आई की वैल्यू क्रॉस कर रही है। ओके तो now see the again log और यहाँ पे देखिए तो फाइन यहाँ पे देखिए एंट्री हो गई। Okay you can see here bank Nifty entry trigger जैसे ही R S I fifty five को क्रॉस किया एंट्री ट्रिगर हो चुकी है। अब क्या होगा एंट्री हो चुकी है। अब नेक्स्ट लूप में हम एग्जिट पॉइंट को चेक करेंगे। ओके तो यहाँ पे मैं ब्रेक पॉइंट ऐड कर देता हूँ। अब यहाँ पे देखिए पोजीशन कन्फिग में वैल्यू होगी। You can see here position config have some values option type C quantity fifteen और यहाँ पे देखिए ट्रेडिंग प्राइस क्या है twenty three point six okay अब यहाँ पे क्या हो रहा है, अब देखिए ये अब चेक करेगा कि एग्जिट करना है कि नहीं। तो एग्जिट के लिए हम क्या करेंगे अगेन आर एस I calculate करेंगे। ओके यहाँ पे मैं आर एस I calculate कर रहा हूँ और हम चेक करेंगे कि कंडीशन आर एस आई की मीट करे कि नहीं। तो अभी नहीं करेगी ऑब्वियस सी बात है, जब तक थर्टी फाइव के नीचे नहीं जाएगा कंडीशन मीट नहीं होगी। ओके तो एंट्री कैसे करनी है और एंट्री के बाद क्या प्रोसेस है आपको मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। अब हम वेट करते हैं कब हमारा एग्जिट ट्रिगर होता है। तो again come to the chart और जब तक ये थर्टी फाइव के नीचे नहीं जाएगा, ओके यहाँ पे नहीं आएगा, तब तक हमारी एग्जिट ट्रिगर नहीं होगी। ओके तो ऐसा लग रहा है कि इस कैंडल के एंड होने पे हमारी एग्जिट कंडीशन ट्रू हो जाएगी एंड आप देख सकते हैं कि R S I thirty five से नीचे जा चुका है। सो वेट करते हैं इस कैंडल के फिनिश होने का और हमारी जो पोजीशन है वो स्क्वायर अप हो जाएगी। Just wait to finish this candle and you can see in the log जैसे ये कैंडल एंड हुई यहाँ पे आर एस आई थर्टी फाइव के नीचे जा चुका था और यहाँ पे देखिए एग्जिट कंडीशन ट्रू हो गई। अब ये पोजीशन स्क्वायर अप हो चुकी है। अब नेक्स्ट कैंडल पे क्या होगा, अगेन ये ट्राई करेगा नया पोजीशन ओपन करने के लिए। यू कैन सी यहाँ पे अगेन इसने सी को सिलेक्ट किया है और न्यू सिंबल है फिफ्टी फाइव थ्री हंड्रेड, बट यहाँ पे आर एस आई कंडीशन अभी ट्रू नहीं होगी, इसलिए यहाँ पे एंट्री नहीं हुई है ऑब्वियसली, क्योंकि यहाँ पे ये फिफ्टी टू हंड्रेड का है तो मोस्ट प्रॉब्ली सेम चार्ट वहाँ भी होगा। तो अभी आर एस आई फिफ्टी फाइव से ऊपर नहीं है इसलिए एंट्री नहीं हुई है। अब ये हमेशा चेक करता रहेगा हर एक कैंडल के एंड होने पे। यहाँ पे टाइम फ्रेम वन मिनट का है तो हर एक वन मिनट पे ये चेक करेगा और जैसे ही फिर से एंट्री आएगी तो एंट्री कर लेगा। Fine, I hope you get idea इस कोड का फ्लो क्या है और ये कैसे वर्क कर रहा है। नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ एक्स्ट्रा फीचर ऐड करेंगे जैसे कि टारगेट। अगर मैं सेम चार्ट को एक्सप्लेन करूँ आपको, एज्यूम करते हैं R S I fifty five cross होने पे हमने यहाँ पे कहीं एंट्री कर ली थी। ओके, अब हमने एंट्री तो कर ली है। अब यहाँ पे देखिए तो आपका टारगेट भी हो सकता है कि टेन पॉइंट का हो, ट्वेंटी पॉइंट का हो। तो आप देख सकते हैं कि ये ट्वेंटी सेवन रुपीज़ प्रीमियम था और ये चला गया था कितने पे, थर्टी सेवन तक जा चुका है। ओके, तो हो सकता है आपका टेन पॉइंट का टारगेट हो, बट एग्जिट कब होगा, एग्जिट तो यहाँ पे होगा। आप देखिए कंडीशन यहाँ पे ट्रू हो रही है। ओके, तो हमें यहाँ पे ये भी लॉजिक ऐड करना है कि लेट्स हमारा दस पॉइंट पाँच पॉइंट जो भी आपने कन्फिग में सेट कर रखा है, अगर उतना टारगेट आता है तो पोजीशन स्क्वायर अप हो जाए, हम यहाँ पे आर एस आई का वेट नहीं करेंगे। इस टारगेट के फीचर को हम नेक्स्ट वीडियो में अपडेट करेंगे। Okay, so thanks for watching this video, see you soon my next one, over and out, bye.